नमस्कार दोस्तों, चाइना एक कम्युनिस्ट देश है जैसा कि आपको पता है, और इसी की वजह से वहां पर बहुत ज़्यादा लोग जो है वो रिलीजन के ऊपर बिलीव नहीं करते हैं। लेकिन जितने भी लोग बिलीव करते हैं रिलीजन के ऊपर, उसके ऊपर एक प्रकार से प्रहार करने की कोशिश की जा रही है चाइना के द्वारा। बताया जा रहा है कि वहां पर रिसेंटली एक national conference on religious affairs हुआ था, जिसके अंदर जितने भी टॉप लीडर्स हैं इंक्लूडिंग शी जिनपिंग, उन्होंने यहां पर पार्टिसिपेट किया था। और यहां पर बात कही गई Sinicization of Religion. बेसिकली जो शी जिनपिंग है वो पुश करना चाहते हैं इस पर्टिकुलर आइडियोलॉजी को, Sinicization of Religion को। तो इसी के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि एग्जैक्टली क्या किया जा रहा है और किस तरह से जो लोग रिलीजन के ऊपर बिलीव करते हैं, जैसे कि तिब्बत के रीजन में आपको पता है बुद्धिज्म के ऊपर बहुत ज्यादा आस्था है लोगों की, तो वो किस प्रकार से प्रहार किया जा रहा है उसको थोड़ा सा अंडरस्टैंडिंग समझने की कोशिश करेंगे। और ये Sinicization of Religion का मतलब क्या है एग्जैक्टली वो भी मैं आपको बताऊंगा। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टाग्राम पेज पर जा सकते हैं और वहां पर जाकर आप स्टोरीज में एमसीक्यूज अटेम्प्ट कर पाएंगे। और इसके अलावा याद रखिएगा कि UPSC और आज जो भी आप कोर्स परचेस करोगे आपके लिए एक एक्स्ट्रा ऑफर दिया गया है, दैट इज अंकित 20 कोड लगाना है। वहां पर जो भी वैलिडिटी होगी वो यहां पर डबल हो जाएगी। सपोज 12 मंथ्स का कोर्स अगर आप परचेस कर रहे हो तो वो ऑटोमेटिकली 24 मंथ्स का हो जाएगा, प्लस 20% एक्स्ट्रा आपको डिस्काउंट मिलेगा। तो यहां पर चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। थर्ड ऑफ दिसंबर से लेकर फोर्थ ऑफ दिसंबर, ये दो दिन तक चाइना के अंदर national conference on religious affairs जो है वो हुआ था, जिसके अंदर शी जिनपिंग चाइना के राष्ट्रपति ने स्ट्रेस किया था कि Sinicization of Religions in China ये पूरी तरह से इंप्लीमेंट होना चाहिए। साथ ही साथ जो पार्टी की आइडियोलॉजी है, आपको पता है वहां पर वन पार्टी सिस्टम है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना, तो उसकी जो थियरी होती है रिलीजियस अफेयर्स पर वो पूरी तरह से इंप्लीमेंट करना है, ऐसा यहां पर बताया जा रहा है। शी जिनपिंग एक प्रकार से ज्यादा इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, एम्फसाइज करने की कोशिश कर रहे हैं कि जो प्रिंसिपल है डेवलपिंग रिलीजन्स का, मतलब कि जो भी रिलीजन होगा चाइना के अंदर वो चाइनीज कॉन्टेक्स्ट में होना चाहिए, मतलब जो बाहर का इन्फ्लुएंस होता है रिलीजन का वो हमें चाइना के अंदर नहीं चाहिए। चाइना के अकॉर्डिंगली जिस प्रकार का रिलीजन है जो हम फॉलो करना चाहते हैं, जो पार्टी कहती है वन पार्टी सिस्टम, उसी के अकॉर्डिंगली यहां पर रिलीजन को फॉलो करना है। इस तरह से आप चीजों को समझ सकते हैं। इसके अलावा आप देख सकते हो यहां पर बताया गया है कि उनके द्वारा providing active guidance for the adoption of religion to socialist society. तो बेसिकली ये बोला जा रहा है कि चाइना के अंदर जो सोशलिस्ट सिस्टम है, सोशलिस्ट सोसाइटी है, उसको किस प्रकार से रिलीजन के साथ इक्वेट करना, ये यहां पर शी जिनपिंग की थियरी वो उसको पुश करना चाहते हैं।
अब यहाँ पर थोड़ा सा और मैं आपको डिटेल में बताता हूं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि दो दिन तक ये कॉन्फ्रेंस चला था, national conference on religious affairs. इसके अंदर था क्या बेसिकली, अगर आप देखिए तो यहाँ पर जितने भी टॉप लीडर्स हैं, चाहे चाइनीज प्रीमियर हो गए, चाइना के प्रेसिडेंट हो गए, पार्टी के लीडर, जितने भी बड़े लीडर्स हैं उन्होंने इस पर्टिकुलर कॉन्फ्रेंस के अंदर पार्टिसिपेट किया। मतलब एक प्रकार का मैसेज सेंड करना की कोशिश की जा रही थी कि देखिए जो चाइना की लीडरशिप है वो इस पर्टिकुलर थियरी को यहां पर पुश करना चाहती है। और इसी के अंदर जो शी जिनपिंग है उन्होंने यहां पर स्पीच दिया और बहुत सारी चीजें बोली। जैसे कि यहां पर मैं आपको बता रहा था कि जो रिलीजियस बिलीफ होता है, freedom, government on religious affair, जो भी कुछ है वो सरकार के अकॉर्डिंग होना चाहिए। He said that the religious group should entail their self management, और जो भी कानून है, लॉज हैं, वर्क है, उसको यहां पर इंप्रूव करने की कोशिश करनी चाहिए जो भी रिलीज, रिलीजन के ऊपर बिलीव करते हैं। इसके अलावा शी जिनपिंग का जो बड़ा स्पीच था उसके अंदर वो यही कह रहे थे, अर्ज कर रहे थे सिटीजन से कि किस तरह से जो रिलीजन है उसको आपको सोशलिस्ट सोसाइटी के अकॉर्डिंगली ढालना है, उसको एक प्रकार से मर्ज करने की कोशिश करनी है। और इसकी वजह से जो चाइनीज ड्रीम है ऑफ नेशनल रिजुविनेशन उसको यहां पर हमें लाने की कोशिश करना है। तो अगर आप इसका पूरा कॉन्टेक्स्ट देखोगे ना, जो भी मैं आपको कुछ बता रहा हूं, रिसेंटली आपने ये भी देखा होगा कि जो शी जिनपिंग है उनको अनडिस्प्यूटेड लीडर मान लिया गया है। अब यहां पर दो टर्म से ज्यादा वो लीडर बने रहेंगे चाइना के अंदर, ये पूरी तरह से तय हो चुका है। और अभी तक का सबसे ग्रेटेस्ट लीडर बनाने की एक प्रकार से कोशिश की जा रही है शी जिनपिंग को। और इसके अलावा फर्दर अगर आप देखिए तो उन्होंने अपने स्पीच के अंदर स्पेशल फोकस किया Sinicization को लेकर। तो अब मैं यहां पर थोड़ा सा आपको बताना चाहता हूं कि ये Sinicization of Religion का मतलब क्या होता है, जो यहां पर चाइनीज लीडर के द्वारा, उनके पार्टी के द्वारा बार-बार बोला जा रहा है कि Sinicization of Religion होना चाहिए चाइना के अंदर, और ये किस तरह से एक प्रकार से प्रहार है जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन होता है उसके ऊपर। तो यहां पर बेसिकली Sinicization का मतलब ये हुआ कि जो भी आपका रिलीजियस बिलीफ है, फेथ है, चाहे आप किसी भी रिलीजन से बिलोंग करते हो, इस्लाम, हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, कोई भी रिलीजन से आप बिलोंग करते हो, लेकिन वो रिलीजन जो है वो Chinese culture, religious, political ideology के तहत होना चाहिए। मतलब कि फॉरेन वाला जिस प्रकार का रिलीजन होता है, जैसे कि भारत के अंदर कोई हिंदुइज्म है, ठीक है, बाकी इस्लामिक देश में उनका जो रिलीजन है, ठीक है, तो वो, वो फॉरेन तरह, तरह का यहां पर रिलीजन है। अगर आप चाइना में उसको फॉलो करना चाहते हैं तो चाइनीज रूल्स, आइडियोलॉजी और उसके प्रकार से चीजें करनी पड़ेंगी। तो Sinicization means transforming religious belief, faith, practice in accordance with Chinese culture. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा कि Sinicization का मतलब क्या है चाइना के अंदर जिस प्रकार से इसको पुश किया जा रहा है। और ऐसा नहीं है कि पहली बार यहां पर शी जिनपिंग ने इसको लेकर कहा है, वैसे तो ये काफी लंबे समय से जो शी जिनपिंग है उसको कई बार बोल चुके हैं। इनफैक्ट मैं आपको बताऊं तो पहली बार जो स्ट्रिक्टर एक प्रकार से आप कह सकते हैं कि इसको इंप्लीमेंट करने की कोशिश की गई थी वो 2015 से किया गया था। और Sinicization सिर्फ रिलीजन के टर्म में नहीं है, ये पॉलिटिकल और रिलीजियस दोनों के टर्म में आपको समझना है। मैंने आपको बताया ना कि सोशलिस्ट सोसाइटी के अकॉर्डिंगली आपको इसके अंदर पुश करना है, तो ये दोनों पर्सपेक्टिव से आपको देखना पड़ेगा। और यहां पर साउथ चाइना मॉर्निंग पोस्ट हो गया जो कि हांगकांग बेस्ड यहां पर, अ, अ, पेपर है एक प्रकार से, तो उनके द्वारा यहाँ पर यही बोला गया था कि जो रिलीजियस अफेयर्स है चाइना के अंदर उसको बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट किया गया है, स्पेशली सिंस 2015 जब से ये Sinicization का कॉन्सेप्ट चाइना के अंदर लाने की कोशिश की गई है। और उसके बाद अगले कई वर्षों तक, मतलब आप पिछले 4-5 वर्ष में देखिए, चाइना के अंदर जो भी रिलीजियस बिलीफ है उसको पार्टी कंट्रोल यहां पर अब धीरे-धीरे कर रही है। यहां पर क्वेश्चन ये आता है कि इसका इंपैक्ट क्या होगा। तो जाहिर सी बात है जो भी यहां पर आइडियोलॉजी लाने की कोशिश की जा रही है चाइना के द्वारा, उसका डायरेक्ट इंपैक्ट होगा जो लोग रिलीजन को फॉलो करते हैं, क्योंकि उनका एक अपना इंडिपेंडेंट तरीका है फॉलो करने का। अगर यहां पर सरकार बोलेगी कि नहीं आपको हमारे अकॉर्डिंगली इस, इसको ढालना पड़ेगा, तो जाहिर सी बात है ना कि आप उस रिलीजन के ऊपर अटैक करने की कोशिश कर रहे हो। तो यहां पर क्वेश्चन ये आता है कि चाइना के अंदर किस तरह की डेमोग्राफी है, आ, मतलब लोग कितने हैं जो कि रिलीजियस रिलीजन के ऊपर बिलीव करते हैं। तो देखिए व्हाइट पेपर जो रिलीज किया गया था चाइनीज गवर्नमेंट के द्वारा, क्योंकि इंडिपेंडेंट आप जांच तो कर नहीं सकते, 2018 में ये व्हाइट पेपर रिलीज किया गया था। उसके अंदर सबसे बड़ी आबादी जाहिर सी बात है वो बुद्धिज्म की देखने को मिलेगी, और बुद्धिज्म में आपको पता है तिब्बत के अंदर सबसे बड़ी मेजोरिटी में है, तो वो आपको देखने को मिलेगा। इसके अलावा यहां पर जो मुस्लिम्स हैं 20 मिलियन के आसपास वो देखने को मिलेंगे, प्रोटेस्टेंट हो गए, इसके अलावा कैथोलिक हो गए, ये दोनों आपका क्रिश्चियन में ही आते हैं। और टोटल मिलाकर अगर आप देखिए तो 200 मिलियन पीपल हैं जो कि रिलीजन के ऊपर बिलीव करते हैं। मतलब 20 करोड़ के आसपास पॉपुलेशन चाइना में ऐसी है जो कि रिलीजन के ऊपर बिलीव करती है। इसके अलावा बताया जाता है कि वहां पर 1,44,000 जगह ऐसी हैं जहां पर आप वर्शिप कर सकते हो, they are the places of worship, और 5500 रिलीजियस ग्रुप्स भी आपको चाइना के अंदर देखने को मिलेंगे। तो ये जो भी कुछ चाइना के द्वारा किया जा रहा है उसका डायरेक्ट इंपैक्ट इन लोगों के ऊपर आपको देखने को मिलेगा। अब क्वेश्चन ये आता है कि पिछले काफी समय से यहां पर चाइना ने किस तरह से रिप्रेशन किया है रिलीजियस एक्टिविटीज का। आप देख सकते हो नेशनल कॉन्फ्रेंस जो हुआ है अभी, ये उस बैकड्रॉप में आपको देखना होगा जब रिसेंटली बहुत सारा एक्विजिशन लगाया गया था चाइना के ऊपर कि किस प्रकार से वो मुस्लिम्स को, क्रिश्चियंस को कंट्रोल करने की कोशिश करना है। पिछले महीने की बात है, यूएस ने चाइना को डेजिग्नेट किया था country of particular concern for violation of religious freedom, कि यहां पर चाइना के अंदर रिलीजियस फ्रीडम नहीं दिया जा रहा है। यूनाइटेड स्टेट्स कमीशन ने यहां पर ये कई सारी चीजें कही थी, जैसे कि एक तो ये कहा था कि जो कंडीशंस है रिलीजियस फ्रीडम को लेकर वो लगातार डिटोरिएट होता जा रहा है। चाइनीज गवर्नमेंट लगातार हाई टेक सर्वेलेंस कर रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, का इस्तेमाल कर रही है, फेस कैमरे का इस्तेमाल कर रही है, ताकि जो क्रिश्चियंस हैं, टिबेटियन बुद्धिस्ट हैं, बाकी सभी रिलीजन के ग्रुप्स हैं, उनको यहां पर मॉनिटर किया जाए और हैरेस किया जाए। इस, इसके अलावा यहां पर जो इंडिपेंडेंट रिसर्चर्स हैं उनका यह कहना है कि अभी तक चाइना में करीब 9 लाख से लेकर 18 लाख लोगों को, जो कि वीगुर्स आप कह सकते हैं, स्पेशली आपको पता होगा शिनजियांग प्रोविंस में आपको देखने को मिलता है जो वीगुर्स की आबादी है, तो यहां पर हो गए कजाक के कुछ लोग हो गए, मुस्लिम्स हो गए, उनको करीब 1300 कंसंट्रेशन कैंप्स में डाला गया है। ये शिनजियांग प्रोविंस में आप देखोगे तो बहुत सारे कैंप्स बनाए गए हैं जिसके अंदर चाइना कहता है कि हम उनको ट्रेनिंग देने की कोशिश कर रहे हैं, एजुकेट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन रियलिटी में ये पता चलता है कि वो बच्चों को पेरेंट्स से सेपरेट रखना चाहते हैं। यहां पर स्टेरिलाइजेशन का प्रोसेस चल रहा है ताकि उनकी आबादी और ज़्यादा ना बढ़ाई जा सके। कुछ महीने पहले की इनफैक्ट ये भी बात सामने आई थी कि चाइना के अंदर जो मॉस्क हैं उनके जो डोम हो गया, जो ऊपर डोम लगा रहता है, मिनरेट्स होते हैं, उसको यहाँ पर डिस्ट्रॉय किया गया है। चाइना के ये कहना है कि इस तरह का जो रिलीजन जो फॉलो किया जा रहा है लोगों के द्वारा वो फॉरेन बेस्ड है, हम नहीं चाहते कि वो फॉरेन बेस्ड हो, हम चाहते हैं कि यहाँ पर वो चाइनीज बेस्ड हो, सोशलिस्ट पैटर्न के अकॉर्डिंगली लोग उसको फॉलो करें। तो ये पूरा सिचुएशन आपको देखने को मिलेगा। आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से अब आपको समझ में आ गया होगा कि ये जो बात कही जा रही है Sinicization of Religion की, इसका एग्जैक्ट अर्थ क्या है, Xi Jinping क्यों इसको पुश करना चाहते हैं। तो अगेन यहां पर जो पार्टी की आइडियोलॉजी है वो पूरी तरह से रिलीजन के ऊपर हावी हो जाए, ये यहां पर चाइना में इस समय प्रयास चल रहा है और जिसका डायरेक्ट इंपैक्ट आपको जो तिब्बत के लोग हैं उनके ऊपर देखने को मिलेगा। तो इसका, इसका पूरा सब कुछ आपको समझ में आया होगा। लेकिन जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहां पर रिलीजन हो गया। भारत के अगर हम बात करें तो ट्राइबल पॉपुलेशन भी आपको काफी कुछ देखने को मिलता है। क्या बता सकते हो 2011 सेंसस के अकॉर्डिंगली कौन सा ऐसा राज्य है जहां पर आपको highest proportion of scheduled tribes देखने को मिलता है? मैं टोटल नंबर की बात नहीं कर रहा हूं, मैं उस राज्य के अंदर जो प्रपोर्शन ऑफ पॉपुलेशन है तो सबसे highest proportion of scheduled tribe ये 2011 सेंसस के अकॉर्डिंगली कौन से राज्य में आपको देखने को मिलता है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड करिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.